Hey guys what's up कैसे हो आप सब? I hope आप सब सेफ होंगे, हम भी बिल्कुल सेफ है। Good morning to all of you आज जो है ब्लॉग मैंने स्टार्ट कर दिया है सात बजे। मॉर्निंग में जो है मैं छः बजे उठ गई थी। छः बजे तो क्या, आज तो वैसे पता नहीं पूरी रात ही नींद नहीं आई, पता नहीं क्यों नहीं आई। मतलब मैं आज पाँच बजे उठ के घूमना फिरना स्टार्ट करा था मैंने। बट अभी नहा धो के मैं हो गई हूँ रेडी क्योंकि आज है फोर्थ नवरात्रा और गोलू का टिफ़िन रेडी करना था। गोलू जा रही है आज स्कूल। आज मतलब मैं बना रही हूँ गोलू का, आज फ्राइडे है तो गोलू का जाता है जंक फ़ूड में तो आज मैंने बर्गर बनाऊँगी। मतलब बर्गर बना लिए हैं, दिखाऊँगी आपको रेसिपी उसके साथ ही। तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक करना, वीडियो पसंद आए तो और कमेंट करके ज़रूर जाना। तो यहाँ पे देखो, ये मैंने बर्गर बन लिए हैं जो कि मैंने सेक लिए हैं और यहाँ पे मैं जो है टिक्की नहीं बनाती हूँ, मैं ऐसे कट कर लेती हूँ आलू को और ऐसे इसको थोड़े से तेल में फ्राई कर लेती हूँ। यहाँ पे कट कर लिया मैंने खीरा, टमाटर, प्याज नहीं डालूँगी क्योंकि प्याज नवरात्रि में मैं खाती नहीं हूँ। इस पे मैंने एक पे सॉस लगाई है एक साइड और एक साइड लगाई है मैंने मेयोनीज। तो फ्राइडे में जो है गोलू का जंक फ़ूड जाता है तो मैं मोस्ट ऑफ़ the time जो है बर्गर बनाती हूँ। ऐसे जो है क्विकली बर्गर बन भी जाता है और बहुत ज़्यादा यम्मी बनता है। तो इसमें जो है मैं टिक्की ना लगा के आलू को थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ कढ़ाई में और उसी पे ही जो है खीरा टमाटर रख देती हूँ। और गोलू का ये लाई थी मैं नया टिफ़िन, यम्मी बनता है बहुत ही ज़्यादा। और एक टिफ़िन में जाता है गोलू का फ्रूट। तो फटाफट जो है मैं गोलू का टिफ़िन रेडी कर देती हूँ। तो ऐसे ही आप जो है लंच रेडी कर सकते हैं बच्चों का सुबह सुबह, हेल्दी है, मतलब बहुत ज़्यादा इसमें ऑयल नहीं है। सेकती हूँ इसको बर्गर को मैं घी में। अगर प्रॉपर रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट करके बता देना। वैसे मैंने बहुत सारी वीडियोस में प्रॉपर रेसिपी शेयर कर रखी है। Then उसके बाद जो है गोलू स्कूल के लिए रेडी हो गई थी। मैं जो है वो खाना बना देती हूँ, ब्रेकफास्ट वगैरह रेडी कर देती हूँ। अभी तो वैसे मम्मी भी आ रखे हैं, मैं और मम्मी जो है ब्रेकफास्ट रेडी कर देते हैं, गोलू का टिफ़िन रेडी कर देते हैं। जब तक गोलू के पापा जो है गोलू को नहला के उसको जो है रेडी कर देते हैं। Then उसके बाद गोलू स्कूल चली जाती है। यहाँ पे मैं गोलू को सुबह जो है ये वाली बोतल में पूरा भर के पानी मैं बोलती हूँ, जब से उठती है और स्कूल जाने बस आती है तब तक ये वाली बोतल जो है फिनिश करनी है। पानी का है जो प्रॉपर ध्यान रखो अपने बच्चों का, क्योंकि गर्मी आ गई है तो पानी का इंटेक जो है बच्चों को लेना चाहिए। और यहाँ पे जो है गोलू साइकिल से गिर गई थी तो इसके थोड़ी सी जो है चोट लगी थी यहाँ पे। Then उसके बाद गोलू की बस आ गई थी, तो गोलू जो है टरकाती रहती है कि मैं पानी नहीं पीऊंगी। Then Golu की बस आ गई, गोलू स्कूल जाने के लिए जो है वो रेडी हो गई है। पानी तो भाभी धो रहे होंगे। Then Golu school जाने के बाद जो है मैं अपनी मॉर्निंग ड्रिंक लेती हूँ, जूस, जैसे कि मैंने वीडियोस में दिखाया है। बट आज मैं लूँगी गर्म पानी, क्योंकि मेरा गला जो है बहुत ज़्यादा ख़राब लग रहा है मेरे को। और गोलू के पापा का चल रहा है यहाँ पे वर्क फ्रॉम Home, तो इनकी कॉल चल रही थी, इसीलिए मैं ओवर वॉइस कर रही हूँ। Then उसके बाद नहा धो ली थी। Then Golu जैसे ही स्कूल के लिए जाती है मैं पूजा वगैरह कर लेती हूँ यहाँ पे अपनी माता की चौकी जो मैंने लगा रखी है। और ये वाला सूट भी जो मेरा बहुत पुराना सूट है, पहले तो मैंने सोचा था किसी को जो है मैं गिफ्ट दे देती हूँ, मतलब दे देती हूँ किसी को जिसको नीड है, बट अभी जो है ये पुराने वाले सारे सूट मेरे को फिट होने लग गए हैं डाइट की वजह से, डाइट और एक्सरसाइज जो मैं करती हूँ।
माता रानी से जो मांगना है वो मांग लो। और ये देखो, मैंने जो जो लगाए थे वो भी बहुत ही अच्छे से उग गए हैं यहाँ पे। ये देखो, जोत मैंने लगा दी है, सब आशीर्वाद दे दो माता रानी का। और यहाँ पे मैंने बॉईल करे हैं आलू और सामक मैंने जो है वो भिगो के रखा हुआ था। इसका बनाऊंगी अपना चीला। आज रेसिपी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। इसको जो है मैंने 10-15 मिनट भिगो लिया था और आलू को जो है वो बॉईल कर लिया है। अभी आगे जो है पूरी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। आज जो है सामक के जो चीला मैं बनाती हूँ उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। अभी मॉर्निंग में जो है आज मैंने जूस नहीं लिया था क्योंकि मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो आज मैंने जूस नहीं लिया था। तो अभी जो है मेरा फर्स्ट मील जो जाएगा वो जाएगा सामक का चीला और दही लूँगी, then उसके साथ साथ चाय भी लूँगी। चाय भी मैंने बना रखी है। मम्मी बाहर जो है कपड़े वॉश कर रहे हैं, अभी बस पोछा वोछा बाकी है। यहाँ से मैंने लगा दिया था जोत के आसपास से। तो अभी जो है फटाफट जो है अपना ब्रेकफास्ट करती हूँ, then उसके बाद आपसे मिलती हूँ।
तो गाइज आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ सामक के जो मैं चीला बनाती हूँ उसी की रेसिपी, हेल्दी रेसिपी है। यहाँ पे सामक को मैंने 15 मिनट भिगो लिया था, then उसके बाद जो है ग्राइंडर में इसको ग्राइंड कर लिया था। एक बाउल में डाल लेंगे और आलू जो मैंने बॉयल करे थे उसको भी जो है कद्दूकस करके हरा धनिया कट करके इसमें डाल लेंगे। नमक, जीरा और थोड़ी सी काली मिर्च डाल के इसको अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। Then peanuts जो होती हैं उसको रोस्ट करके इसी में ही पेस्ट में डाल देंगे और उसका जो है नॉन स्टिक तवे पे जो है वो हम चीला बना लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी बनता है, बहुत ही यम्मी बनता है, फिलिंग होता है। आप ज़रूरी नहीं है नवरात्रों में खाएं, मैं जो थर्सडे का फास्ट करती हूँ मैं उसमें भी जो है सामक का ये चीला खाती हूँ। I hope आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो कमेंट करना। यहाँ पे देखो मेरा जो है चीला बन गया है, तो मैं एक चीला दही और मेरी चटनी लूँगी यहाँ पे सुबह के मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में।
तो अभी मेरा हो रहा है ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट करा है मैंने सवा ग्यारह बजे। तो अभी फटाफट जो है अपना ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ। Then उसके बाद जो है मुझे पैकिंग करनी है कहीं जाने के लिए, वो आगे पता चलेगा आपको कि किस लिए पैकिंग कर रही हूँ। तो अभी फटाफट अपना ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे। तो गाइज ब्रेकफास्ट मैंने कर लिया था और उसकी शॉर्ट्स वीडियो आज मैंने अपलोड कर दिया है, आप जाके शॉर्ट्स वीडियो भी देख लेना। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अभी जो है घर का काम वाम कर लिया, सारा पोछा लगा रही थी मैं, अभी दो रूम में से पोछा लगा दिया है, बाहर से लगा रही थी, मम्मी कर रहे हैं बर्तन साफ। तो अभी फटाफट कर लेते हैं। और ये वाला सूट जो है मेरा रेडी हो गया है, ये भी आज ट्राई करके दिखाऊंगी कि कैसा बना है। तो चलिए फटाफट अभी काम कर लेते हैं।
Then उसके बाद मैं जो है घर का सारा काम फिनिश कर देती हूँ, जैसे झाड़ू पोछा और मम्मी आए हुए तो हम मिलजुल के जो है सारा काम कर लेते हैं। मम्मी लाइक मैं पोछा लगाती हूँ तो मम्मी बर्तन साफ कर देते हैं, सारे जो है मिल के काम कर लेते हैं हम दोनों जो जो भी काम होता है। तो यहाँ पे पोछा मैं लगा रही थी, मम्मी कर रहे थे बर्तन साफ, कपड़े भी हमारे वॉश हो गए थे। डेली का यही रूटीन होता है हमारा कि जो है फटाफट सारे काम हम जो है ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक निपटा देते हैं। तो पोछा वोछा लगा रही हूँ, ये देखो मम्मी यहाँ पे जो है बर्तन साफ करे। तो जितनी भी Sas बहुएं हैं उनको मिलजुल कर ही काम करना चाहिए ताकि जो है एक पे बर्डन ना पड़े, दोनों मिलके काम कर ले, घर भी इससे अच्छा रहता है।
तो गाइज ये आ गया ऑफिस से, अभी अभी बज गए हैं शाम के पौने सात। ये आ गया ऑफिस से और बाथरूम का दरवाजा खोल रखा है। और यहाँ पे मैं लगा रही थी कपड़ों की तय और मैंने बनाया अपना लास्ट मील, मेरा मखाना और पीनट का सैलेड। और पतिदेव कल कहाँ जा रहे हैं? कहाँ जा रहे हैं कल?
आप बताओ।
आप बताओ ना।
क्यों आप नहीं आ सकते?
सामने से फ्रंट कैमरे से अच्छा नहीं आ रहा ना।
तो फिर हम जा रहे हैं खाटू श्याम जी।
यस, कल जा रहे हैं हम खाटू श्याम जी। तो जिस जिसको चलना है आ जाना वहाँ पे।
और
यस, कल हम जाएंगे खाटू श्याम जी, बालाजी, और टाइम मिला तो जयपुर भी घूम के आएंगे, है ना।
यस।
तो ट्रिप लंबा चलेगा। और यहाँ पे चला रखा था अपना ही व्लॉग। और ये खा रही हूँ मैं यहाँ पे मखाने और पीनट का सैलेड। और गोलू और मम्मी चले गए हैं पार्क में घूमने। तो अभी मैं ये खा लेती हूँ, last meal of the day मेरा। और फिर जो है मुझे वैक्स करवाने भी जाना है। तो
तो गाइज उसके बाद हम जाएंगे खाटू श्याम जी। कल का मतलब हमारा दो तीन दिन का ट्रिप है, हम खाटू श्याम जी जाएंगे तो उसका ही डिस्कशन चल रहा है। Then उसके बाद मैं वैक्स करवाने जाऊंगी और मेरा सूट भी स्टिच करना दिया हुआ है क्योंकि कोरा सूट पहन के जाते हैं वहाँ पे, और मेरा जो है टेलर ने जो है सूट स्टिच करके नहीं दिया है, तो उसी की टेंशन में मैं यहाँ पे हूँ। बट देखूंगी अगर मैं, मैंने जो खुद स्टिच करा है ग्रीन कलर का सूट, बट वो कट स्लीव है, अगर वो पहन के गई, मम्मी ने बोला कि वो पहन के चल सकते हैं, तो वो पहन के चली जाऊंगी वहाँ पे। पूजा करने के टाइम ही जो है वो कोरा सूट पहनना होता है, बाकी तो इधर उधर करने में आप कोई भी सूट पहन सकते हो। I hope आपको जो है मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। रेसिपीज आपके साथ शेयर करती हूँ, अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जाना, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, take care, love you all.